Himachal Pradesh में भारी बारिश के कारण हुए भूस्खलन और अचानक आई बाढ़ में पाँच लोगों की मौत हो गई। कई मकान क्षतिग्रस्त हो गए, जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। इस बीच प्रशासन ने दो दिनों के लिए विद्यालयों और कॉलेजों को बंद करने का आदेश दिया। मनाली में भारी बारिश से दुकानों के बहने और कुल्लू, किन्नौर तथा चंबा में अचानक नाले में आई बाढ़ में वाहनों के बह जाने और कृषि भूमि को काफ़ी नुकसान हुआ। वहीं मशहूर पर्यटक स्थल कसौल का भी एक वीडियो सामने आया, जहां पर अचानक से जलस्तर बढ़ने से कई कारें बह गई। इस घटना का वीडियो सामने आने के बाद तहलका सा मच गया है। अधिकारियों ने बताया कि सभी प्रमुख नदियां उफान पर है और स्थानीय मौसम विभाग कार्यालय ने 9 जुलाई को किन्नौर और लाहौल एवं स्पीति के आदिवासी जिलों को छोड़कर 12 जिलों में से 10 जिलों में अत्यधिक भारी बारिश के लिए 9 जुलाई तक का रेड अलर्ट जारी किया है, यानी कि 204 मिलीमीटर से अधिक वर्षा यहां पर हो सकती है। राज्य आपदा अभियान केंद्र के अनुसार राज्य में बीते 36 घंटों में भूस्खलन की 14 बड़ी घटनाएं और अचानक बाढ़ आने की 13 घटनाएं हुई। इस दौरान 700 से अधिक सड़कें बंद की गई। अधिकारियों ने बताया कि शिमला जिले के कोटगढ़ इलाके में भूस्खलन का एक परिणाम ये रहा कि घर ढह गया, जिसमें एक परिवार के तीन सदस्यों की मौत हो गई। मृतकों की पहचान अनिल नाम से उनके व्यक्ति और पत्नी की पहचान किरण पुत्र स्वनपिल के नाम में से की गई है। कुल्लू शहर में भी भूस्खलन से एक कच्चा मकान क्षतिग्रस्त हुआ, इसमें एक महिला की मौत हो गई। एक अन्य हादसे में चंबा तहसील के कत्तियान में शनिवार रात भूस्खलन के मलबे में एक व्यक्ति दफन हो गया। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने शोक व्यक्त किया और कहा कि जिला प्रशासन को प्रभावित परिवारों को तत्काल राहत प्रदान करने का निर्देश दिया जाए। लाहौल और स्पीति के चंद्रताल में 200 से अधिक लो, जो लोग हैं वो फंसे हुए हैं। मौके पर मौजूद पुलिस अधीक्षक मयंक चौधरी ने भी बताया कि सभी लोग सुरक्षित हैं और भोजन एवं आवश्यक दवाइयों का इंतजाम किया जा रहा है, लेकिन जो जनजीवन है वो पूरी तरह से तिलमिला गया है, बिखरा सा नज़र आ रहा है। उन्हें एक या दो दिन में सड़कें दुरुस्त करी जाएगी और निकाल लिया जाएगा। Himachal Pradesh सरकार ने राज्य से संबद्ध सभी सरकारी एवं निजी विद्यालयों और कॉलेजों को दो दिन के लिए 10 और 11 जुलाई के लिए बंद कर दिया है।